Khufiya नहीं है, Khufiya है वो, Khufiya छोटा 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 ऊ है, पुलिस वाला Khufiya.
क्या है, क्या है? Khufiya. अच्छा, छोटा वो होता है Khufiya. Khufiya क्या फर्क होता है Khufiya और Khufiya में?
हाँ,
क्या Khufiya कुछ होता ही नहीं क्या?
तुम बोले तुम बोले Khufiya बोल रहे हो, तुम बड़े ऊ की मात्रा लगा रहे हो।
हाँ, तो क्या उस शब्द का कुछ मतलब है या?
और नहीं नहीं, कुछ नहीं होता, गलत हो जाता है।
अच्छा, Khufiya होता ही नहीं कुछ।
मतलब Khufiya कुछ नहीं होता, Khufiya होता है।
ओ, मैं बचपन से गलत प्रोनाउंस कर रहा हूँ। <laughs> थैंक यू। तो Khufiya जो है, <laughs> एक तो साला नुक्ता प्रोनाउंस करो, ऊपर से ऊ की मात्रा याद करो। <laughs> तो Khufiya स्ट्रीमिंग नाउ, जो भी बोलना होता है जी
हाँ, मैं बोल देता हूँ, Khufiya streaming now Netflix, please watch it and like it, try to like it.
बोलो। धुड़ुम नहीं, <laughs> एक बार ऐसे धुड़ुम,
टुडुम। <laughs> नहीं, अब ऐसे तो तुम डायरेक्ट करा रहे हो, ऐसे तो टुडुम।
अरे एक बार कर दो यार, हमारा शो है, ऐसे करो तुड़ुम करो ना विशाल।
हाँ, अरे ऐसे क्यों? टुडुम।
ये वीडियो भी पावर्ड बाय Woodland भाई साहब बहुत अच्छे लोग हैं। कमेंट सेक्शन में बताओ यार कि Woodland कितना बढ़िया काम कर रहे हैं हमको। वैसे आप लोग बढ़िया कर रहे हैं कमेंट सेक्शन में, और करिए, निरंतर करते रहिए। Woodland भाई साहब इतने खुश हों कि हमारा रेट भी बढ़ा देना, कोलैबोरेशन तो ठीक है लेकिन साला रेट नहीं बढ़ रहा है। <laughs> इसके बारे में भी आप लोगों को कुछ करना पड़ेगा। लिखिए कमेंट सेक्शन में कि कितने हमें पैसे मिल, नहीं आप अमाउंट मत लिखो, हो सकता है आप ओरिजिनल अमाउंट से ही नीचे रख दो। नहीं, <laughs> अमाउंट बढ़नी चाहिए। और Woodland भाई साहब को थैंक यू बोलो कि यार इतना तो तुम्हारा टर्नओवर है, थोड़ा हमको भी दो। मैं नहीं बोल पाता हूँ ना, आप लोग बोल दो। <laughs> तो ये वीडियो भी, शोर क्यों बचा रहा हूँ, ये वीडियो भी पावर्ड बाय Woodland भाई साहब। तो अब सब्सक्राइब बटन दबाइए और मजे उठाइए। Unfiltered by Samdish F T dot Vishal Bhardwaj powered by Woodland.
Okay, हमें कितने बजे निकलना होगा वो कट ऑफ टाइम बताना पड़ेगा।
जी वो बता दीजिए।
वहाँ से सामान तो लेना ही पड़ेगा। तो twelve forty, twelve forty, twelve forty five.
होटल वापस भी जाना है? मुझे पता था कि यहाँ पे थोड़ी टाइम की लिमिटेशन होगी।
नहीं, वो तो इसलिए कि आज के दिन किया ना, मतलब कल करते तो बहुत टाइम था।
हाँ, तो और कब करना था? मैं तो कर सकता था।
ओ
कल आप सर आपको ना आपका स्केड्यूल पता नहीं है तो आप रहने दो।
नहीं, पर आज तो बॉम्बे में भी स्क्रीनिंग्स हैं।
ऐसे डांटते हैं ये बच्चे आपको।
देखिए,
कल का भी आपका पूरा स्केड्यूल भर चुका है, परसों का भी भर चुका है और तरसों आप जा रहे हो।
अच्छा चलें अभी इंटरव्यू कर लें, नहीं तो वो पच्चीस के भी तेईस हो गए।
हाँ, अब अब आप लोग साइलेंट। अब Shraddha, rest assured I will ask about Khufiya.
जा रहे हैं बाहर।
I will ask three questions about Khufiya, don't worry. और जो लोग देख रहे हैं वो Khufiya आ चुका है नेटफ्लिक्स पे, तो जाके जरूर देखें। विशाल जी का सबसे बेहतरीन वर्क है आज तक का। मतलब ओमकारा और haider को मिला दो तो Khufiya बनता है।
देखिए तुमने, फिर झूठ क्यों बोल रहे हो?
नहीं, मैंने नहीं अभी देखा। <laughs> क्योंकि मेरे को याद है मैं प्रीत विहार में रहता था। I don't know if you know what Preet Vihar is East Delhi.
<laughs> Yes, of course, Preeti या
तो मैं और पापा, और पापा कभी जीन्स पहन के गॉगल्स पहन के नहीं निकलते थे। मैं और वो वैगनार में गए हैं पीवीआर नारायणा में, हमने Makdee देखी है।
अरे तो बहुत छोटे हो गए तुम तो।
और मैं एक पॉइंट मैं एक पॉइंट के बाद पापा को ही देख रहा था, मैं शबाना जी को देख ही नहीं पा रहा था।
That was one of the most delightful movie watching experiences. मतलब तब मुझे लगा कि कोई मेरे बच्चे होने को भी रिस्पेक्टफुली ट्रीट कर रहा है। I don't know who as a film maker has done it in India as much as you have with that and Blue Umbrella. So you come with a lot of baggage.
या
आपका करियर इतना वाइड स्पैन है, मैं किस किस बारे में बात करूं, इसलिए मैंने क्या किया, मैंने चिट्स बना ली है कि हम जब भी हम किसी भी टॉपिक पे बात करेंगे हमें लगेगा कुछ खत्म हो रहा है, तो हम में से कोई भी ये चिट उठा सकता है और फिर उसके बारे में बात कर सकते हैं, क्योंकि इतना मुझे आपके बा-, आपसे बातें करनी है।
ओह अच्छा है। ओके ठीक है।
सारी चिट्स खत्म तो नहीं होंगी मेरे हिसाब से एक घंटे बीस मिनट में, पर मुझे शुरू करना है। I felt like maybe we can talk about dreams to start with.
Hmm hmm.
I don't know, it might fail badly, but I have a feeling you have some recurring dreams.
नहीं नहीं क्यों Recurring dreams तो आई थिंक मेरे नहीं सबके होते हैं।
Okay.
और एक जो सबसे बड़ा ड्रीम तो वो होता है जिसमें कि आपकी ट्रेन छूट रही होती है और आप प्लेटफॉर्म पे भाग रहे हैं और
पर, पर वो क्या रन लोला रन देखने के बाद आती है ड्रीम?
नहीं, रन लोला रन से की जो मदर फिल्म थी वो थी द ब्लाइंड चांस, किस्लॉस्की की।
जी।
आई थिंक कहीं साइकोलॉजी से है कि कहीं आपके अंदर डर है कि आप, ट्रेन तो एक मेटाफर है, पर ज़िंदगी में आप कुछ बहुत चीज़ है जो आप चाहते हैं कि आपसे ना छूट जाए, आप उसके पीछे भाग रहे हैं पर आप उसको पकड़ नहीं पाते।
हम्म।
तो मिराज जो है वो वो है।
हम्म। What is the train that you have been wanting to catch and you haven't been able to get?
I don't know, I think subconscious में होगा ना, क्योंकि वो ट्रेन तो बदलती रहती है।
Okay. अब, अब, अभी इस मोमेंट पे लाइफ में
तो I just want to be free now. मैं मैं बहुत पक गया हूँ इंटरव्यूज़ कर करके <laughs> और फिल्म के बारे में बात करके, तो मैं I just want to be away and free from this.
Oh man. I hope after this you feel like it was worth your time.
<laughs> नहीं नहीं बिल्कुल होगा।
<laughs> I am really sorry.
नहीं नहीं नहीं, नहीं मैं तुमको ऑनेस्टली ट्रुथफुली जवाब दे रहा हूँ इसलिए।
<laughs> नहीं नहीं एकदम ठीक है।
हाँ
तो ऐसा मैं कोई अगर गलती से सवाल पूछ दूं जिसका आंसर देके आप पक चुके हो, तो उसी वक्त बोल देना कि भाई ये रहने दे, ये बहुत हो गया है।
हाँ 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 ठीक है।
Do you snore?
ये my wife tells me that I do.
अच्छा ठीक है।
<laughs> मैं खुद नहीं जगता हूँ।
How, how loud is it? जी ठीक है।
<laughs> वो तो इतना है।
अच्छा इतना लाउड नहीं है। क्रिकेट के बारे में बात करनी
आजकल तो बहुत बोरिंग है क्रिकेट देखना ना। तो ए, एक, एक बड़ा फनी किस्सा है नसीर साहब के साथ ही है।
जी।
एयर इंडिया का ग्राउंड है दिल बॉम्बे में, वहाँ पे खेला करते थे, सीरियस क्रिकेट होता था। सो नसीर भाई उस दिन कीपिंग कर रहे थे और पता नहीं क्यों कर रहे थे कीपिंग, मुझे समझ में नहीं आया, पर उनका शायद नहीं, आई मीन वो कीपर नहीं थे, पर पता नहीं क्यों, हाँ मतलब नहीं कीपर नहीं वो बैट बैटिंग करते थे, बॉलिंग करते थे, पर आई थिंक उस दिन हमारा शायद कीपर होगा नहीं तो कोई और नहीं होगा तो उन्होंने वॉलंटियर किया होगा, तो कीपिंग करते थे।
हम्म। अच्छा। He does not know how to do it. आती नहीं क्या उनको? अच्छा ठीक है, तो मतलब उनको नहीं आती। ठीक है। हम्म।
I was like star bowler of my team and I was captain also. So मैं एक फास्टर वन डालता था बीच में, तो वो फास्टर वन क्या होता था कि लेग स्पिन के एक्शन से करते करते लास्ट मोमेंट पर I used to like like pace bowler की तरह वो उसको बैट्समैन को डॉज करता ही करता था, मतलब eight seventy eighty percent it used to work.
अच्छा ठीक
इतना तेज़ होता था तो ये था कि यार कीपर को पता चलना चाहिए, नहीं तो सर you know गड़बड़ हो जाएगी कि वो कैच नहीं ले पाएगा या you know कुछ, उसको एटलीस्ट अपनी टीम को तो अवेयर होना चाहिए, बैट्समैन को नहीं पता चले।
ऑफ कोर्स, ऑफ कोर्स, ठीक है।
मेरी उस बॉल बॉल का नाम अफजल भाई रख लिया था।
अच्छा।
तो जब मैं बोलता था कि अफजल भाई रेडी, तो मतलब आने वाली है। तो अफजल भाई जहाँ भी हो, अफजल भाई नहीं भी हो मैच में, तो अफजल भाई का नाम लिया जाता था।
अच्छा, ठीक है, ठीक है।
तो मैंने अफजल भाई नाम लिया, नसीर भाई ने सुना नहीं, तो मैंने बोल की तो बैट्समैन तो बीट हुआ हुआ, उनको तो पता है ना, सीधा नाक पर लगी उनके, और नसीर भाई डाउन ढप, और उनको उठा के लेके गए बाहर, और ब्लीडिंग से जो सफ़ेद शर्ट थी उनकी वो पूरी लाल हो गई, और ले गए।
बाप रे बाप।
और वो वहीं बोले गाली दे के कि मेरी कल शूटिंग है साले तूने। तो मैं बोला मैंने तो बोला था अफजल भाई, मैंने बोला था अफजल भाई, आपने सुना नहीं। तो नहीं सुना तूने, नहीं बोला, वो गुस्से में बोल रहे हैं। तो बर्फ़ बर्फ़ ला के लगाई गई, नसीर भाई को बैठाया गया, फिर ठीक हो गए। फिर मैं सॉरी वॉरी बोला कि अरे यार हाँ मेरी गलती होगी, बाकी सबने सुना तो मैंने नहीं सुना। अगले दिन सुबह नौ बजे फिर मैंने देखा नसीर भाई का फ़ोन आ रहा है, तो मुझे लगा फिर गाली देंगे कि तूने।
हम्म,
तो बोलते हैं यार तुम कोई और गुलजार साहब की कोई प्रॉब्लम है क्या? तो मैंने कहा क्या हुआ कि तुम हमारी फैमिली के पीछे पड़े हो। तो मैंने कहा क्या हुआ? बोले गुलजार साहब आज सुबह खार में गए और उन्होंने एक बॉल फेंकी और वो इमाद की नाक फोड़ दी उन्होंने।
हाँ।
तो <laughs> अरे गुलजार साहब ने तीस साल बाद वो खार में टेनिस खेलने गए थे, तो वो ग्राउंड में गए तो देखा कि इमाद खेल रहा है, इमाद को जानते थे।
गुलजार साहब भी क्रिकेट खेलते हैं? अच्छा। हाँ,
उन्होंने कोई पैंतीस साल बाद कभी ज़िंदगी में बॉल उठा के पहली बॉल जो की अपनी ज़िंदगी की पैंतीस साल बाद, वो इमाद की सीधे नाक पे, और इमाद घर पे पहुंचा तो उसकी शर्ट पूरी लाल।
हाँ।
तो हम लोग तो हम लोग पूरा हंस हंस के, मैं और नसीर भाई और गुलजार साहब, उन्होंने बोला कि तुम दोनों ना हमारी फैमिली के पीछे पड़ गए हो।
खानदान ही खत्म कर देंगे। How big is your TV?
Hundred inch या फिल्में भी देखनी होती है ना।
ओ यार, ऑफ कोर्स, ऑफ कोर्स, बनानी भी होती है।
या
इवन हंड्रेड इंच टीवी।
इसमें क्या तुम कुछ उसमें आ रहे हो क्या?
नहीं नहीं, अरे मैं बस हाँ। मेरा interview is oscillates between an intellectual stimulating interview but also a tabloid interview, so I am interested in both.
हाँ हाँ
मैं आपकी लाइफ की ट्रिवियल गॉसिप में भी बहुत इंटरेस्टेड हूँ।
<laughs> ओके,
जी। शर्ट कहाँ से खरीदते हो?
शर्ट बनवा लेते हैं।
कहाँ से?
अ, अरे टेलर बनाता है यार।
अरे बाबा, आपका और आपके टेलर का रिश्ता कैसा है? कुछ इसमें मिलेगा ना?
मेरे टेलर का रिश्ता मतलब जो मेरी फिल्म में कॉस्ट्यूम डिज़ाइन करती है, अब मैं उसकी थोड़ी सी पब्लिसिटी कर देता हूँ, अभिलाषा शर्मा उसका नाम है, बहुत अच्छी पब्लिक वो है, कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर है।
हाँ। अच्छा, वो, वही बनाती है।
और मैं बहुत ही चूज़ी हूँ, मैं जो कपड़ा पहनता हूँ फैशन के लिए नहीं, वो मेरे बदन पे कितना चुभेगा, मुझे कैसा फील होगा, तो मुझे उसको लेके बड़ा पर्टिकुलर हूँ मैं।
हाँ। ओके। ये बहुत कंफर्टेबल लग रहे हैं कपड़े।
हाँ ये मतलब ये मेरी शर्ट एकदम लिनन है, बहुत सॉफ्ट है।
आप शर्ट के बारे में भी जब बात करते हो तो इतना प्यारा लगता है।
<laughs>
<laughs> नहीं, नहीं, नहीं क्या? मैं हर फिल्म मेकर से पूछता हूँ about porn. To ask you about porn, मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं शायद कोई लाइन क्रॉस कर रहा हूँ।
नहीं, पॉर्न तो ज़िंदगी का हिस्सा है, मतलब एक एज में सबने देखा है।
हम्म।
अगर मैं बोलूँगा मैंने नहीं देखा है तो मैं झूठ बोल रहा हूँ। जिस देश में कामसूत्रा लिखा गया है, जिस देश में खजुराहो के मंदिर हैं, वहाँ पे तुम मुझसे पॉर्न के बारे में पूछने में शर्मा रही है। सो ये तुम्हारी अपनी कंडीशनिंग देखो कैसी है, या या उसको नज़रिए से देखने की बात है।
हाँ। एकदम एकदम, it is my conditioning absolutely.
खजुराहो का जो मंदिर बना है उसका अगर हम ये देखें कि किसी ने बनाया क्यों होगा, उसकी अगर स्पिरिचुअलिटी देखें स्पिरिचुअल लेवल पे, वो मंदिर खाली है, तो उसका कहना ये है कि go within this, all these walls, all these sex is outside, finally you have to go within, you have to find yourself.
हम्म।
So this is, this is a spiritual metaphor for that. मंदिर तोड़वाए गए, मंदिर तोड़े गए, गांधी जी को पसंद नहीं थे, या जो मैंने हिस्ट्री में पढ़ा है, अपनी हिस्ट्री में हो सकता है मैं गलत हूँ, पर आजकल तो, आज तो गांधी जी के बारे में कुछ बोल भी दो तो प्रॉब्लम नहीं है, but I think he was uncomfortable with that.
हैं? नहीं, हाँ। ठीक बात है। अच्छा, अब टाइम आ गया है।
अच्छा,
It says films that inspire. अब इसमें मैं क्या सवाल पूछूं? आपने ब्लाइंड चांस के बारे में बोल ही दिया, आपने किस्लोव्स्की के बारे में बात की है अभी रिसेंटली, तो आपके बहुत इंटरव्यूज हो रहे हैं इस, इस दौरान, तो चार्ली चोपड़ा में भी, Khufiya में भी, मतलब किस्लोव्स्की के अलावा।
हाँ हाँ हाँ, टेरेंटिनो जैसे बहुत पसंद है, सत्यजीत रे बहुत पसंद है, ऋत्विक घटक की मेघा ढाका तारा बहुत पसंद है।
हाँ, ओके, ऑफ कोर्स।
आई थिंक हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी जैसी जो फिल्म बनी थी, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत फिल्म बनी थी।
हम्म,
सलीम लंगड़े पे मत रो, श्याम बाबू की कुछ कुछ फिल्में बहुत ही ज़्यादा अच्छी हैं।
हम्म। आपकी फेवरेट Gulzar Sahab फिल्म क्या है?
मेरी फेवरेट फिल्म उनकी आई थिंक मैं इजाज़त बोलूँगा, मुझे इजाज़त बहुत पसंद है।
बहुत ही खूबसूरत है,
मुझे वो इतनी खूबसूरत सेंसिटिव रोमांटिक फिल्म है, वैसी फिल्में बनती नहीं है हमारे यहाँ, यू नो, उस डीप रोमांस के साथ।
कुछ crazy फिल्म है।
गरम चाय साहब।
दो कप किस लिए?
साहब मेम साहब ने बोला था, इसलिए मैं सोचा वो भी पियेंगी।
अच्छा जाओ,
मैंने तो सिर्फ चाय के लिए कह दिया था। इडियट।
अब आ गई है तो पी लो।
आप तो जानते हैं मैं चाय पीती नहीं।
हाँ जानता तो हूँ, लेकिन ले आया है, कभी कभार पी तो लेती थी।
इजाजत जैसी फिल्म मैंने नहीं देखी है।
या या या
इजाजत के कुछ मोमेंट्स मुझे तलवार में दिखते हैं, वो मतलब वो फील शायद अचीव हो पाती है।
हाँ, या या
अभी मैं मौसम देख रहा था, मौसम भी बहुत बेहतरीन फिल्म बनाई है उन्होंने।
हम्म या या मौसम भी बहुत खूबसूरत है, पर इजाज़त की एक बात है। और आई थिंक अंगूर जो है ऑल टाइम क्लासिक है, ऑल टाइम क्लासिक.
हाँ, अंगूर तो फिर हाँ, मतलब if we were to say that you guys are a family and then we were to, uh, evaluate your Shakespeare films, I think Angoor could top all your films, if I may.
या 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 एक्चुअली कहीं सबकॉन्शियस लेवल पे अंगूर का शेक्सपियर दिमाग में था। अच्छा, लिटरेचर इतना फनी भी हो सकता है, क्योंकि लिटरेचर का मतलब बोरिंग माना जाता है।
जी जी जी।
आम आदमी को लगता है अरे कुछ लिटरेरी बात हो रही है, भागो यहाँ से। सो, वो वो कंडीशनिंग शायद मेरी भी रही होगी कहीं।
हम्म।
तो वो जब बंगूर देखी थी बचपन में 84 की 83 की बात होगी शायद।
उस वक्त कहाँ थे आप?
मैं मेरठ में था, पढ़ रहा था।
मेरठ में इंदिरा गांधी की असैसिनेशन का कोई इफेक्ट हुआ था क्या?
नहीं, उस वक्त तो मैं Delhi में था।
अच्छा, उस तो आपने तो देखा है मतलब।
84 हाँ, मैं हॉस्टल में था। हम लोग हिंदू कॉलेज हॉस्टल में हम लोग सब कन्फाइंड थे, पूरा खाना वाना ख़त्म हो चुका था। हमने बाज़ार लुटते हुए देखे हैं पीछे कमला नगर में, अपने दोस्तों को देखा जो लोग बाल कटा के आए, सरदार जो दोस्त थे हमारे, जब नॉर्मल होने लगा। It was it was really sad.
How big was Indira Gandhi for you in your life at that point? क्योंकि थी तो वो एक बहुत बड़ी फिगर।
नहीं, मुझे जैसे तो Emergency का टाइम भी याद है कि मुझे याद है मैं ट्रेन में आ रहा था और <clears throat> मेरे फादर ने पेपर लेके खोला तो हेडलाइन थी कि Indira Gandhi you know emergency is announced and my father was in in the government officer.
हम्म। हाँ।
तो ऑब्वियसली हर गवर्नमेंट ऑफिसर को ऊपर वो था कि you know इतने बजे ऑफिस पहुंचना है। तो दैट आई या आई आई रिमेंबर कि मतलब ये था कि एक मिनट भी लेट नहीं हो सकते।
हम्म, हाँ, Emergency.
I have images of that fear.
हाँ।
नसबंदी का नस नसबंदी का एक बड़ा फनी इंसिडेंट है।
हाँ।
तो नसबंदी का फियर, एक साइकोसिस चल रहा था और हम लोग स्कूल में थे। तो एक तो पहले एक ये अफवाह हुआ उड़ा करती थी अक्सर you know कि आज टीवी पे शोले दिखाने वाले हैं।
हम्म। ये अफवाह होती थी।
ये अफवाह होती थी और सारा स्कूल खाली हो जाता था।
अच्छा।
तो ये और ये हमारे स्कूल में नहीं, बहुत पूरे you know UP में होता था ये कि आज आज टीवी पे शोले दिखाने वाले हैं दोपहर में, तो सब लोग भाग जाते थे।
अच्छा। ठीक है।
एक दिन ये अफवाह उड़ी कि आज डॉक्टर आके बच्चों की नसबंदी करने वाले हैं। नसबंदी किसी को पता नहीं क्लास सिक्स सेवन्थ में होती क्या है।
अच्छा।
तो बच्चे क्लास से उठ उठ के भागे, टीचर पूछ रहा क्या है, बोले आज नसबंदी होने वाली है बच्चों की। पर नसबंदी का मतलब नहीं मालूम किसी को, पर आज बच्चों की नसबंदी होने वाली है आज।
पर होने वाली कुछ तो गड़बड़ होने वाला है। ओह मैन।
तो पूरा स्कूल खाली हो गया, भाग गया पूरा स्कूल। टीचर रोकते रहे कि तो लगा कि और ये तो इसलिए रोक रहे हैं कि ये ये भी करवाएंगे बच्चों की नसबंदी।
What the fuck भाई।
कितनी देर से खड़े हो, ठंडी तो नहीं कर दी चाय?
नहीं नहीं बिल्कुल।
बस काफ़ी है, नहीं कुछ नहीं चाहिए। लो वो दे दो, ऐसे चम्मच से एक बार चला देता हूँ, फिर ये ले जाओ, नहीं तो ये बड़ी संभालनी पड़ेगी मुझे।
तीन एल्बम हैं जिसके बारे में मुझे आपसे बात करनी है, Maachis, सत्या और चाची 420। ये तीनों अर्ली vishal bhardwaj वर्क है। और जब आप फिल्म डायरेक्टर तो अभी नहीं हुए थे, मेरी इतनी समझ नहीं है म्यूजिक की, मैं आपसे कोई स्मार्ट पॉइंटेड सवाल पूछ सकूं, आप अगर इन तीनों के बारे में कोई किस्सा, क्या इंस्पिरेशन थी, एनीथिंग अबाउट these three?
हम्म। पहले तो मैं इनकी ये ट्रिलॉजी आपको बताऊं एक किस्सा।
हाँ
ये इन तीनों फिल्मों का Maachis तो I became like overnight superstar. Satya का म्यूज़िक, सत्या जब फिल्म रिलीज़ हुई, फिल्म इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी, ओवर पावरिंग थी, ओवरवेलमिंग थी कि उसका म्यूज़िक नोटिस नहीं हुआ।
हाँ,
और कुछ एक दो क्रिटिक जो कि पर्सनली मुझे पसंद नहीं करते थे, उन्होंने जानबूझ के उसमें लिखा कि फिल्म का म्यूज़िक, गाने बेकार हैं एकदम। चाची 420 में तो मुझे इतना बोला गया कि अरे इस फिल्म का म्यूज़िक अगर अच्छा होता तो ये फिल्म और चलती।
चुबड़ी चुबड़ी चाची, अरे यार क्या स्कोर है आपका यार।
यस यस, मुझे बहुत एंड मुझे लगता था मुझे तो मैंने तो बड़ा अच्छा काम किया है।
हाँ
तो मुझे एक चीज़ तब समझ में आई जिसने मुझे लेटर पे ऑफ किया, क्योंकि मेरी ज़िंदगी में जब भी कुछ ख़राब होता है या गलत होता है तो अब मैं उसको समझता हूँ कि उसमें कोई एक इतनी बड़ी सीख है जो मुझे आगे बहुत बड़ा पे ऑफ होने वाला है उसका। पर मुझे ये महसूस हुआ कि Maachis में, क्योंकि मैं ओवरनाइट स्टार बना था और मुझे इतना प्रेज़ मिला था, इतना प्रेज़ मिला था जो मुझे Maqbool के बाद मिला, जब फिर haider में मिला।
हम्म
जिन्होंने प्रेज़ किया था, मुझे ह्यूमन साइकोलॉजी समझ में आई, जो कि शायद मेरी अपनी भी है।
ओके, हाँ
मैंने अपने आप को चेक किया बाद में कि मेरी भी है, कि हम जब किसी की बहुत तारीफ़ करते हैं, हमको मन करता है कि अब वो गिरे नीचे तो मज़ा आएगा।
ये बात तो ठीक।
हाँ, कि जब वो बहुत तारीफ़ कर देते हैं कि अब देखते हैं ये साला बहुत क्यों उछल रहा है, बहुत बहुत बोल दिया इसके बारे में, वो उछल रहा है। तो they started calling me one film wonder.
And and you know the specific critics who were doing this also.
या या खालिद मोहम्मद, मैं नाम भी ले सकता हूँ, खालिद मोहम्मद थे।
अच्छा, उनको क्या दिक्कत थी आपसे?
पता नहीं जो भी होगी वो, ब- ये ज़रूरी नहीं कि you know वो कि हर एक को मेरा काम पसंद है, उनको मेरा काम नहीं।
सही बात है। और उस वक्त तो खालिद जो बोल देते थे वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता।
खालिद पर तो पत्थर की लकीर थी। Times of India was in power.
हाँ,
अब टाइम्स ऑफ इंडिया का अब, अब किसी का कोई रिव्यू नहीं रह गया, अब तो पब्लिक ही अपने आप यूट्यूब पे देखो खोल के सब रिव्यूज़ होते हैं।
अब तो रिव्यू क्या ही होता है उनका। सही बात है। हाँ
मैं मैं रिव्यूज़ बहुत टाइम से, अ, इस साल से एक और उसमें बदलाव लिया है, मैं बुरे रिव्यूज़ पढ़ने बंद कर दिए थे।
हाँ, बहुत अच्छा किया, सही है।
इस साल से मैंने अच्छे भी पढ़ने बंद कर दिए। कि मैंने कि मुझे लगता था कि बुरे रिव्यू ना पढ़ के अच्छे रिव्यू पढ़ के आपका ईगो इन्फ्लेटेड हो जाता है कि अरे देखो हाँ ये यही तो मैं कहना चाह रहा था, यही तो समझ में नहीं आ रहा था सबके।
हाँ ठीक बात है।
और बुरे में आप डिमोरलाइज हो जाते हैं कि अरे यार अच्छा ये तो गड़बड़ हो गई, इनको ऐसा लग रहा है। तो मुझे लगा कि मैं मिडिल में रहता हूँ, ना मैं अच्छे देखूँ ना मैं बुरे देखूँ, मुझे जो कहना था मैंने कह दिया, अब इनको जो लिखना है वो लिखें।
हाँ बहुत सही किया। Written by Anurag Kashyap, directed by RGV, music by Vishal Bhardwaj. Like, it had to be a classic. And so, anything about that?
या Ram Gopal Verma बहुत ही उनका भयानक सेंस ऑफ ह्यूमर है।
अच्छा, डरावना?
हाँ, बहुत ज़बरदस्त सेंस ऑफ ह्यूमर। नहीं नहीं नहीं, डरावना नहीं, बहुत मत, शार्प है। Ramu is so clear about what he wants from his life, what he wants from his film, what he wants from his relationship. I can say that it's, it's his spirituality. He's such a fantastic filmmaker, he was. And yeah, I think off late उनकी तो फिल्में अच्छी नहीं है, देखी नहीं है।
He was. हाँ ठीक बात है, ऑनेस्टली तो यही है।
Yeah, very honest, and he will appreciate this. Uh, यार बहुत ब्लड शेड है मेरी फिल्म में, बहुत वायलेंस है। Can you soften it with your melodies? Uh, कुछ, कुछ, you know, everyone is saying it's so very brutal. So can you, can you look at the film and we can talk about it? That's how it started. Slowly करते करते हम लोग फिर उस, उस फिल्म का म्यूजिक को हमने डिस्कवर किया। तो अनुराग ना कुछ भी बोल देता था, एंड बिकॉज वो रखता नहीं था अंदर एकदम, एंड इसलिए अनुराग की बात मानी जाती थी कि इससे पूछो ये तो कोई फिल्टर होगा ही नहीं, कुछ भी बोल देगा।
ठीक है, ठीक है।
तो रामू कुछ बहुत बार ऐसा हुआ है, एक बार नहीं दो तीन बार, कि हम लोग बैठे हुए हैं ऐसे और अनुराग ने, अ, कुछ डिस्कशन चल रहा है, सडनली अनुराग ने बोला but I don't think this is right, it has to be like this.
हाँ।
And Ramu used to look at him और सीधा उठ के ज़मीन में साष्टांग प्रणाम उसके लेट जाता था पैर में कि तुम्हारे <laughs> एक बार नहीं कम से कम दो तीन बार मैंने देखा है।
<laughs> क्या बात कर रहे हो?
And it used to be laughter, क्योंकि मज़ा आ जाता था वो देख के, वो माहौल था, सब मकरंद, सब लोग यू नो साथ, मनोज, हम सब लोग साथ में बैठा करते थे उसमें।
क्या क्या एनर्जी होती होगी उन स्पेस की।
बहुत एनर्जी, वो एक अलग ही वाइब्रेंस था। एक गाना Kallu Mama, it's a classic example.
हाँ।
जब हम लोग म्यूजिक कंपोजर्स ट्यून्स बनाते हैं तो हम लोग उसके ऊपर अपने वर्ड्स लिखते हैं लिरिसिस्ट को बताने के लिए कि ये मीटर है, तो वो कुछ भी हो सकते हैं, मोस्टली जाने मन जाने जहाँ जाने जहाँ जाने जहाँ ही करते रहते हैं सब लोग।
ओके ठीक है। ठीक है, ठीक है, ठीक है।
मैं क्योंकि पोइट्री में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हूँ तो मैं, मुझे ऐसा बकवास लिखने में नहीं होता, गाने में भी लगता था कुछ तो मीनिंग आ जाए ना, ये दे रहा हूँ। तो मैंने उसका डमी मुखड़ा जो लिखा था वो था, जब तलक रहेंगे गम तब तक पिएंगे हम, तो गम के नीचे बम लगा के गम उड़ा दे, मार गोली दर्द के दम उड़ा दे, मामा kallu mama.
हाँ।
तो kallu mama का गाना मैंने बनाया, kallu mama कैरेक्टर मैंने लिया, और कल्लू, क्योंकि रामू ने नहीं दिया था, मैंने कहा ये kallu mama, कि kallu mama एक कमाल की चीज़ है, kallu mama का गाना बनाते हैं, तो ये लेके मैंने बनाया।
<laughs> हाँ। अच्छा।
अब ये लोग तो पागल हो गए सुन के कि अरे गम के नीचे बम लगा के गम उड़ा दे मामा kallu mama. अब जब गुलजार साहब के पास गए गाना लिखवाने, तो गुलजार साहब ने बोला ये ट्यून तो बहुत अच्छी है, पर ये क्या गिमिक, ये क्या बकवास है, गम के नीचे बम लगा के गम उड़ा दे।
हाँ। हाँ।
ऑब्वियसली मैं तो गुलजार साहब की इतनी इतनी मोहब्बत है मुझे उनकी शायरी से और उनकी सोच से और उनके विजडम से कि ये बोल रहे हैं कुछ तो इसमें सही ही होगा।
ऑफ कोर्स। हम्म।
तो मैं तो, मैंने कहा जी बिल्कुल, मैंने तो ये डमी लिख के दिया, आप लिख दीजिए। अब गुलजार साहब ने जो लिख के दिया इनको हजम ना हो किसी को भी।
हाँ।
तो एक बार लिखा गुलजार साहब ने कि नहीं सर मज़ा नहीं आ रहा, दोबारा लिखा गुलजार साहब ने नहीं सर मज़ा नहीं आ रहा। सो ठीक है, तो फिर हुआ कि अब, अब तीसरी बार कौन बोलेगा, तो रामू ने प्रिपेयर किया अनुराग को
अच्छा।
कि तो अब सिटिंग में हम बैठे हैं, मैं, गुलजार साहब, रामू, और रामू अंदर अनुराग को लेके आया, पहले नहीं लेके आता था, अनुराग आया बैठा, तो जी वर्ड सुनाए गए कि गा के देखा, तो रामू तो हम्म, या, या, नाइस नाइस नाइस।
अच्छा।
अनुराग बोला कि सर मैं कुछ कहना चाहता हूँ। अनुराग ने बोला कि सर अच्छे हैं, बट जो वो लाइन है ना, गम के नीचे बम लगा के गम उड़ा दे, वो बहुत अच्छी है, वैसा नहीं है। तो गुलजार साहब ने बोला कि बेटा पहले गम ठीक से बोलना तो सीखो, गम नहीं होता है, गम होता है, एंड काटो तो खून नहीं। <laughs> रामू ने एक्सेप्ट ही नहीं किया। उसने मुझे आके एक दिन बोला, I want you to record your words in the song, I am not going to picturise this, I am, I don't like it, I I am not inspired by it.
अच्छा।
तो मैंने कहा कि okay, as a director you have the right to do this, but you inform Gulzar sahab.
hmm.
And he said कि no, I I tell him when I want, you record the song. And I said I am not going to betray him. आप उन्हें पहले बताइए, मैं गाना रिकॉर्ड करूँगा, वो अगर मुझे मना भी करेंगे वो करेंगे भी नहीं, वो इतने वर्ल्ड में वो बोलेंगे अच्छा ये पसंद है तो आप करो, पर मेरा कोई मतलब नहीं है इससे, आपको बताना पड़ेगा।
ठीक बात है। ठीक बात है।
मैं बोले मैं नहीं बताऊँगा। तो मैंने बोला फिर मैं नहीं करूँगा। तो उन्होंने बोला हम आगे काम नहीं करेंगे। मैंने बोला आपकी मर्ज़ी है। यहाँ पे हमारा कॉन्वर्सेशन एंड हुआ and he said I am not going to shoot the song, and he didn't till the last moment. जब वहाँ पे उस जगह लोग सीन शूट कर रहे थे, तो मनोज वगैरह सबने रामू को मनाया कि रामू यार आज जल्दी पैकअप हो गया है, अपने पास एक शिफ्ट है, वो गाना कर लेते ना शूट, नहीं पसंद तो मत रखना, पर जो विशाल बोल रहा है वो, वो जो गुलजार साहब के वर्ड्स हैं कर लेते हैं।
हाँ।
गाना शूट कर लिया, फिर जब गाना शूट किया तो उसने कहा हाँ ठीक ही लग रहा है, रख लेते हैं फिल्म में। After one and half year Ramu one night, you know there was a doorbell like one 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 thirty, मैंने देखा पीपल से, तो Ramu was standing with with vodka bottle and he came to me यार how wrong were we.
अच्छा। अच्छा। अच्छा।
What Ramu used to say कि इस लाइन पे ना कि गोली मार भेजे में भेजा शोर करता है, यूज्ड टू से कि अरे मुझे इसमें भेजागिरी दिखाई दी, because he is from Hyderabad, वहाँ पे भेजागिरी बहुत अच्छी बनती है।
हम्म।
तो उसने बोला कि वो मुझे भेजे में मुझे भेजा भेजागिरी पसंद आती है।
वो हैदराबादी आदमी उसको। Do you drink?
Yes,
What is your preferred?
आ, पहले सिंगल मॉल्ट वगैरह हुआ करता था, अब मुझे उससे मैं बाहर आ गया हूँ।
ड्रिंक? हाँ। सिंगल मॉल्ट का चार्म क्या विशाल जी, मुझे जरा समझाओ, मुझे ना आज तक विस्की समझ नहीं आई।
ये ये मैं कुछ नहीं है, कुछ नहीं, बकवास है। जैसे इंडिया में एक बार ब्लैक लेबल का शुरू हुआ था ना, कि स्टेटस सिंबल होता था ब्लैक लेबल।
हाँ। जी।
फिर ये होता था कि सिंगल मॉल्ट आया कि अरे you are not having a single malt, you know, तो आपको थोड़ा सा वो लगता था कि अरे यार मैं सिंगल मॉल्ट क्या है मुझे नहीं पता है।
फर्स्ट टाइम ठेके पे कब, कब गए थे आप और कौन से ठेके पे गए थे?
ख़रीदने के लिए उतना तो याद भी कैसे होगा।
जी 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 जी।
मतलब नहीं, यहीं पे, यहाँ पे होता था बहुत बढ़िया, ये गोल मार्केट में।
मलकागंज वाला ठेका कुछ कुछ तो होगा। अच्छा।
मेरा भाई एक बार बॉम्बे से वापस आया Delhi में, उसने बोला कि यार ड्रिंक करना है तो लेने चलते हैं।
हाँ।
तो मैंने कहा यार छः पैंतीस हो रहे हैं, भागो। तो वहाँ पहुँचे ठेके पे, तो ही वाज शॉक्ड कि जो लोग मांग रहे थे, एक बोला बारह वाले दे दे, एक बोला चौदह वाले दे दे, एक अट्ठारह का चाहिए।
हाँ। अच्छा।
तो पैसे से हो रहा था, कोई ब्रांड नहीं था, कुछ नहीं था, आपको पैसे से दारू लेनी होती थी कि अट्ठारह वाला पौवा दे दे, <laughs> बीस का विस्की वाला पौवा दे दे, ऐसा हुआ करता था।
ठीक है। ठीक है।
तो ही वाज शॉक्ड। उसने बोला बॉम्बे में, बॉम्बे में तो दुकान पे जाइए तो मतलब आपको तमीज़ के साथ पेश आया जाता है कि आप क्या लेंगे, यू नो पूरा। या अब पता नहीं क्या सीन है अभी, अब तो शायद सुधर गया होगा यहाँ पे।
मतलब क्लास का डिफरेंस है।
हम्म,
एक सर्टेन क्लास अभी भी चालीस वाला पौवा दे दे, साठ वाला पौवा दे दे, वो आवाज़ें भी आती हैं।
हाँ,
जो हमारे जैसे प्रिविलेज हैं वो ब्रांड बता के लेते हैं। तो वो तो एक क्लास में तो अभी भी वही है।
हम्म, ओके।
कमल हसन के साथ काम करने का एक्सपीरियंस, वो he directed the film also if I am not wrong, right?
Yeah, yeah, he directed in the, he took over in the middle. बहुत ज़्यादा पैशनेट हैं, बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट हैं, इस हद तक कि आपको परेशान कर देते हैं कि आपको मन करता है कि भाग जाओ इनके पास से, क्योंकि आप जो भी बोलें उसके बारे में उनको आपसे ज़्यादा पता है।
ओके. अच्छा। ओके.
But a genius man to work with. एक टाइम में काफ़ी हद तक हम लोग आगे पहुंच गए थे कि वो he was to play Maqbool,
I have been told from some friends in Bombay that Naseer Saab told you, if you take Kamal Haasan, I'm not doing it. I, I, and I don't even remember कि किसने मुझे बताया।
not that strong,
बस, बस कुछ दोस्तों स्ट्रगलर्स की ये टॉक है शायद।
शायद इतने स्ट्रांग वर्ड में नहीं बोला होगा।
हाँ।
उन्होंने बोला होगा कि तुम सोच लो क्या करने जा रहे हो।
अच्छा ठीक है, मतलब बोला तो था।
हाँ, ऑब्वियसली बोला था नसीर साहब, क्योंकि नसीर भाई ने भी कमल के साथ काम किया हुआ है।
हाँ, तो वो, so he, they don't get along, uh, what, what happens?
नहीं, it's not getting along.
हाँ,
तो मैंने बोला ना, कमल जो हैं वो बहुत स्ट्रांग हैं and he is very clear what he wants, there is no discussion about it because obviously नहीं नहीं, और director has to be right, no.
स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी है, वही सही है, वही सही है। पर आपको डर था कि मकबूल में भी ऐसा होगा जहां वो डायरेक्टर नहीं है?
नहीं नहीं, हम लोगों ने इंटरेक्ट किया और उसमें मुझे हमारा कॉन्फ्लिक्ट आ गया the way we were seeing the film.
ओके। हम्म।
तो वो चाहते थे कि ये फिल्म बाइलिंगुअल बने, हम लोग हिंदी में भी करें, तमिल में भी करें, और तमिल में अलग एक स्टार कास्ट साथ में हो, एक शॉट दो बार होगा।
हाँ।
तो मुझे लगा कि मैं कहीं जो मैं अचीव करने जा रहा हूँ वो मैं कहीं बिजनेस में पढ़ रहा हूँ इसके।
अरे बाप रे। करेक्ट।
और मैं उस वक्त बहुत ही ज़िद्दी हुआ करता था और आ, मैं अब चाहता था कि मेरी फिल्म बने, किसी और की फिल्म ना बने।
हम्म।
अभी भी जब भी वो मुझे मिलते हैं तो मुझसे कभी पूछते हैं when I am getting my call sheet, so
हम्म। मैं आना चाहता हूँ थोड़े पॉलिटिकल सवाल पे, पर पता नहीं आपको लगे कि ज़्यादा कंट्रोवर्शियल होने वाला है तो प्लीज़ उसी वक्त रोक देना।
हाँ हाँ।
गुंडागर्दी में आपको फ़र्क दिखता है क्या? आपने वो टाइम भी देखा है जब कांग्रेस ही सब कुछ थी, और अब एक और टाइम है जहां बीजेपी सब कुछ है, एक ऐसा लगता है, है नहीं, और तब भी शायद कांग्रेस सब कुछ नहीं थी। लेकिन क्या गुंडागर्दी में फ़र्क दिखता है आपको? क्या इंटेंसिटी ज़्यादा हो गई है या वही नेचर है स्टेट का, या जो पार्टी रूल करेगी कि
हम्म, क्योंकि पावर के पास तो गुंडागर्दी होती है। तो उस वक्त भी इंसिडेंट मैं अभी रोक रहा था अपने को बोलने के लिए, पर सफदर का जब हुआ था तो वो तो एन एस यू आई कांग्रेस का था और याद है हमें, हम हमने सफदर के लिए गाना गाया था जाके, उसके बाद तो मूवमेंट शुरू हुआ था सफदर को लेके, वो भी वक्त था, तो वो भी तो गुंडागर्दी थी।
या या आप कॉलेज में थे तो?
गुंडागर्दी आज भी, अभी क्या है कि एटलीस्ट नाम तो होता था गुंडागर्दी का, अभी जो है वो एक मॉब हो गया है, मॉब लिंच कर देता है, मॉब का कोई नाम नहीं है, मॉब का नाम ना एन एस यू आई है, ना ए बी वी पी है, ना बी जे पी है।
हम्म।
मॉब तो एक उसको जो एक वैलिडेशन मिल गया है, it's a very sad thing.
हम्म। Parliament में जब ऐसे शब्द यूज होंगे तो फिर देश कहाँ जा रहा है? जो रमेश बिधूड़ी ने अभी जो शब्द यूज किए हैं,
हाँ, वो नई पार्लियामेंट्री लैंग्वेज बन रही है। हम लोग भी कम से कम कोट कर सकते हैं कि हम भी फिल्म में भड़वा बोल सकते हैं किसी को, अब तो पार्लियामेंट में भी बोला जा चुका है।
और उसको ए सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा होपफुली। अब
हाँ, एक के अलावा मतलब पास ही कर दें, एक के साथ भी कर दें, पास पास कर दें।
क्या करें? जनरली सवाल है, क्या करें? क्या उत्तरदायित्व है अभी एक नागरिक का?
आ, नागरिक थोड़ा सा जागा रहे पहले तो, उत्तरदायित्व तो तब निभाएगा जब थोड़ा सा जागेगा। तो अभी वो भी एक यूफोरिया में है, एक सच देखने का जो वो है उसका ब्लर हो चुका है, they are not able to. नहीं तो हम लोग ऐसे, हम लोग नहीं हैं, हम लोग बुरे लोग नहीं हैं, तो कलेक्टिवली बोल रहा हूँ मैं ये बात।
हम्म।
मैं किसी किसी धर्म, किसी जाति या किसी पार्टी के लिए नहीं बोल रहा हूँ, हम कलेक्टिवली हम लोग अच्छे लोग हैं।
हम्म।
ये है कि इस वक्त पता नहीं हम किस मूड में हैं कि हम लोग you know इस तरह की हरकतें कर रहे हैं। ये भी पर शायद एक फ़ेज़ है जो कि निकल जाएगा, और अच्छा है कि निकल जाए, कि अगर इतना जमा हो गया था अंदर तो हम उलट ही दें बाहर, हम वोमिट कर ही लें, पूरा ही कर लें, वोमिट रहना जाए, कि एक ही बार साफ़ हो जाए। I think ये उस फेज़ में हो जाएगा। और इतना कोई ना तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत है, ना तुम देश को कंधों पर उठा के चल रहे हो, ना मैं चल रहा हूँ।
बिल्कुल ठीक बात है,
पहले जब था हम तब भी दुखी थे कि करप्शन है, हम अब भी दुखी हैं कि डेमोक्रेसी उसमें, हम अपने दुख में रहने ही वाले हैं।
अपना अपना करते हैं।
You know जीवन दुख है, बुद्ध ने बोला है, तो वो दुख में हम रहने वाले हैं, उसी में अपनी खुशी और सुख ढूंढते रहें। बाकी क्या है, जो होना है अपने आप ठीक हो जाएगा, अपने आप। नेचर भी कुछ है, नेचर भी कुछ करती है, नेचर का नेचर नहीं आज यहाँ ला के पहुँचाया हम जहाँ हैं और अच्छी जगह पहुँचा हुआ है। तुम भी अच्छे पैसे कमा रहे हो, चश्मे वाली टी शर्ट पहन के बैठे हो, मैं अपना बड़ा लिनन बैठ पहन के बैठा हूँ, मज़े ले रहे हैं।
हाँ। बात आप एकदम ठीक बोली है।
हाँ,
मृत्यु के बारे में सोचते हो?
मौत से तो मोहब्बत है यार, शर्तिया चीज़ है जो होगी वो तो होनी ही है।
ठीक बात है,
उसको जितनी जल्दी समझ लिया जाए उतनी जल्दी उसका डर निकल जाता है।
ठीक बात है।
उसका दुख होता है कि अरे यार सब दोस्त छूट जाएंगे।
When did you realize that you are also mortal? Because मेरे को ऐसा लगता है विशाल जी कि एक जब आप बड़े हो रहे होते हो तो एक पॉइंट आता है जब आपको तब महसूस होता है कि यार you are also as mortal as others. Otherwise you keep thinking that you are immortal.
या
और वो एक बचपना होता होगा।
हाँ नहीं वो, क्योंकि हम देखना नहीं चाहते ना वो। मेरे साथ unfortunately my father died very young and very sudden when I was 19 years old.
hmm,
तो वो that was a shock for me कि अभी हैं अभी नहीं है। तो वो जो फीलिंग होती है ना कि जहाँ पे आपको लगता है कि किसी को आप कभी ज़िंदगी में दोबारा नहीं देख पाओगे, और वही आपको अपने मौत से डर क्या होता है कि आप ख़त्म हो जाओगे।
करेक्ट।
आप ख़त्म हो गए तो आपके साथ आपके सारे रिश्ते ख़त्म हो गए। आप वो सब करने लगते हो मेरे बाद मेरी पहचान बनी रहे, क्यों बनी रहे भैया, ज़रूरी कि मैं अपनी फिल्मों से पहचाना जाऊँ या मैं इससे पहचाना जाऊँ।
पर वो सब आपके इंटरेस्ट में नहीं है।
अब नहीं है ऑब्वियसली। अब मैं अब अगर बोलूँ कि मैं बचपन से ऐसा था, ऐसा तो नहीं था ना।
ऑफ कोर्स।
धीरे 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 समझ में आया। ओशो को इतना सुना तो ओशो की वजह से ये चीज़ें हुई हैं कि जिससे कि मौत का डर निकला, अपने ऊपर काम करना शुरू किया कि nothing is worth it.
Osho की प्रोनाउंसिएशन बहुत खास नहीं थी, वो वो श्योर नहीं बोल पाते थे ना।
हाँ पर हाँ पर वो क्या था, हाँ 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 Obvious वो उनके नुक्ते नहीं थे कहीं भी, कहीं भी गलत जगह लगाते तो नुक्ते, मगर <laughs> मगर उनका उनका कंटेंट जो था ना, उनकी अंग्रेजी सुनिए, पता नहीं अमेरिकन्स को समझ में कैसे आती होगी, पर वो अमेरिकन्स उन सबसे ज़्यादा तो उनके आ, मतलब रीगन हिल गया उनसे कि जिसने कि उसको लगा कि ये आदमी टेक ओवर ना कर ले अमेरिका, तो निकालना पड़ा वहाँ से, जेल में रखा, थैलियम दिया।
हाँ, बस ऐसी जनरली I just making fun. कहीं भी नहीं है जी। ये गलत कैसे बोलते हैं? <laughs> नहीं, can you go on. गलत, हाँ ठीक बात है, सही बात है।
उनका जो कंटेंट था, कंटेंट का लैंग्वेज से कोई मतलब ही नहीं था कि उनके तो साइलेंस में भी you know आवाज़ थी।
Do you listen to other people or do you think Osho is the epitome of what you want to achieve spiritually?
No, I don't want to achieve,
क्योंकि ऑब्वियसली मूर्ति पूजन में तो आप नहीं विश्वास करते होगे, आप वो उस टाइप के आदमी नहीं हो बिल्कुल।
ऑब्वियसली बिल्कुल नहीं। पाहन पूजे, पाहन पूजे हरि मिले तो मैं पूजूं पहाड़।
हाँ,
पाहन मतलब पत्थर पूज, पत्थर पूजने से अगर हरि भगवान मिले तो मैं पहाड़ पूजूं।
तो मैं पूजू पहाड़,
ताते ये चाकी भली पीस खाए संसार, ये चक्की उससे बेहतर है जिसमें पीस पीस के पूरी दुनिया खा लेती। तो मूर्ति और ऐसी मुस्लिम्स पे बोला था उन्होंने। आज बेचारे क्या होते, कबीर होते तो उनका। कांकर पाथर जोड़ के मस्जिद लिए बनाए, तापे मुल्ला बांग दे, क्या बहरा हुआ खुदा है, बहरा हो गया खुदा कि तुम मस्जिद से चिल्ला रहा है।
मस्जिद
ये थे कबीर।
मतलब जितनी बाउंड्री पुश कर सकते थे वो तो उन्होंने की।
हाँ बिल्कुल की।
क्या इनसिक्योरिटी?
इनसिक्योरिटी ये लगता है पैसा ख़त्म ना हो जाए यार। <laughs>
पैसे के साथ आपका कैसा रिश्ता है अभी?
पैसे के साथ रिश्ता ये कि वो जैसे तुम्हारा होगा कि हमेशा कम पड़ता है।
यही है कि खत्म, उसी पर काम किया जा रहा है कि साला साला नीड्स ही इतनी कम रखें कि जितना, क्योंकि जितना मैं अभी कमा रहा हूँ, पाँच साल पहले कोई मुझे बोलता है इतना कमाओगे तो ठीक है, सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
हाँ, हम सब उसी पे काम कर रहे हैं। या या
अब सौ करोड़ ही एक फिगर आ गई अगर दिमाग में तो वो तो कभी अचीव में नहीं होगी, सौ होगी तो हजार आ जाएगी।
बिल्कुल, तुम तुमको स्पिरिचुअल सरमन्स करने चाहिए, ये सबकी सबकी यही प्रॉब्लम है।
<laughs> आपको भी ये लगता है? आप तो अच्छे खासे पैसे,
लगता नहीं ऐसा होता है, ये ह्यूमन टेंडेंसी है।
क्या आपने नोटिस किया मैंने अच्छे खासे कैसे बोला अभी?
अरे बहुत अच्छा बोले।
<laughs> जी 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 सॉरी।
<laughs> ये ह्यूमन टेंडेंसी है कि जितना है उतना थोड़ा है, थोड़े की ज़रूरत है।
हाँ, क्या ये भी Gulzar Sahab ने लिखा है?
हाँ, थोड़े की ज़रूरत है।
थोड़ा है थोड़े, क्या गाना है, मुझे समझ नहीं आता।
या या
आपकी ट्रिलॉजी की बात करें तो कितनी लंबी चली जाए, क्योंकि उसका म्यूजिक भी है और तीनों फिल्में इंडिविजुअली इतनी, मतलब they achieve so much, and so I don't know, we can maybe start with Haider because you have said that musically you think you achieved more on that. अब जैसा मैंने बोला मेरी म्यूजिक की उतनी समझ नहीं कि आपसे कुछ स्पेसिफिकली पूछूं, just the experience of Haider, anything about that.
आप बाद में क्रेडिट लेने लगते हो इसका, बट ये चीज़ें कुछ अपने आप होती हैं, नहीं तो ऐसा पॉसिबल नहीं था कि haider जैसी फिल्म बन जाए।
Hmm
उस फिल्म को इतना अच्छे से कश्मीर उसमें एक्सप्लोर हो जाना, तो मैं मैच्योर्ड था उसको एब्जॉर्ब करने के लिए, वहाँ की लाइफ को, वहाँ के लोगों को, वहाँ के म्यूज़िक में तो क्योंकि मेरा मैं पुराना था काफ़ी, तो म्यूज़िक मेरे लिए पकड़ना बहुत आसान था वहाँ पे, क्योंकि म्यूज़िकली मैंने जब सुना तो वहाँ के एक इंस्ट्रूमेंट्स हैं, रबाब है या और जो स्ट्रिंग वाले इंस्ट्रूमेंट्स हैं, वो मुझे म्यूज़िकली मालूम था कि अच्छा इसको कैसे अचीव करना है, ये तो मुझे मालूम है।
hmm
जो वहाँ के म्यूज़िक में एक स्पेशल फ्रेजेज़ हैं या जो कॉम्बिनेशन है सुरों का, वो मुझे एज ए प्रोफेशनल क्योंकि मैं था, तो वहाँ की जो ज़िंदगी है उसको अचीव करना कि वो आप पर्दे पे आप उतारें कि और आपको लगे कि आप कश्मीर के अंदर बैठे हैं, और या उस कश्मीर में जो आपने नहीं देखा है, या जो आप कश्मीरी होके अगर आप बोले कि हाँ ये तो हमारी कहानी है, वो बहुत मुश्किल काम था और वो किस्मत से होता है। अगर मेरे करे से होता तो हर बार होता मुझसे। राग रसोई पागड़ी कभी कभी बंध जाए, कभी कभी बन जाए, तो ये वो जो कहावत है ना हमारे म्यूज़िक में ये है कि राग आप हमेशा कोशिश करो जमाने की गाने वाला हमेशा नहीं बनेगा, किसी दिन ऐसा होगा कि उसका कोई रीज़न नहीं होगा कि वो क्यों अच्छा हुआ।
ऐसे ही रसोई में जब खाना आप पकाते हैं, माँ पकाती है या आप कभी पकाते हैं, वो कभी एक ऐसा टेस्ट आ जाता है कि वो कैसे आया पता नहीं, और ऐसी जब पगड़ी बनती है तो कब वो ऐसी किसी दिन अच्छी बन जाती है कि आपको उसका रीज़न नहीं होता।
राग रसोई पगड़ी।
राग रसोई पागड़ी कभी कभी बन जाए।
पर क्या कुछ सही फीलिंग आ जाती है विशाल जी, क्योंकि ऐसी फिल्में भी हैं आपकी जिनको आप भी शायद उतना परफेक्ट नहीं मानते हो। कुछ, कुछ some films are better than the other films, and of course all films of yours have some golden moments, but some films are better than other films. And so while making those better films, is there a feeling that you get while you're in it कि हाँ यहाँ सुर सही बैठ रहा है?
हाँ, ऑब्वियसली बिल्कुल वो एक खुशबू आती है। पर एक दो बार ऐसा भी हुआ है कि जिसमें खुशबू नहीं आई है और वो साली बहुत चली है।
वो कौन सी?
kaminey.
अच्छा, वहां नहीं आ रही थी खुशबू।
kaminey में तो मतलब ये लग रहा था ये होगा कैसे, ये क्या होगा इसका, या कि ये कि इतना ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट था <coughs> DOP कास्ट के बीच में, <coughs> DOP प्रोडक्शन के बीच में, प्रोडक्शन डिज़ाइनर प्रोडक्शन के बीच में, प्रोडक्शन डिज़ाइनर DOP के बीच में, कियोस्क किसी और लेवल का।
अच्छा, केओस चल रहा था।
मतलब मुझे रोज़ पहुंच के वहाँ पे एक डेढ़ घंटा तो ये देखना पड़ता था कि आज का क्या प्रॉब्लम होगी।
गालियां देते हो आप जब ऐसे ऐसे माहौल हो जाता है तो?
आ, हाँ हाँ क्यों नहीं, या मैं यूपी से हूँ। <laughs> जी जी।
<laughs> और आपने ओमकारा भी बनाई है। <laughs> देते हो गालियां?
हाँ मतलब देता नहीं हूँ, निकलती हैं। <laughs>
<laughs> क्या गालियों में भी आप इत, ये प्रोनाउंसिएशन का इतना ख्याल रखा जाता है? ख्याल, सॉरी <laughs> कैसे बोलते हैं?
नहीं, उन उनमें नुक्ते नहीं होते हैं उन गालियों में।
अच्छा, उनमें नुक्ते नहीं होते।
हाँ मतलब ऐसे अल्फाज नहीं है जिसमें ख्याल।
एक एक बार ख्याल बोलना आप। <laughs> Oh man.
<laughs>
है आप में बेटे, आपके बेटे में या इस जनरेशन में दिखता है आपको नुक्ता की प्रोनाउंसिएशन भी दिखती है क्या?
नहीं। नहीं, इनफैक्ट जो मैं अभी आप देख रहे थे अब है, सो मेरे साथ पिछले पाँच छः साल से है, अभी छोड़ने वाला है क्योंकि मतलब अब इंडिपेंडेंट होगा, न्यारा जैसा जिसको बोलते हैं, और ऑब्वियसली होना चाहिए, और मैं ही प्रोड्यूस करूँगा उसकी फिल्म।
हाँ जी। अच्छा अच्छा, गुड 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 जी, ऑफ कोर्स।
बट एक साल पहले मैंने उससे रिक्वेस्ट की कि अब तू छोड़ने वाला है, तू बाहर दुनिया में जाएगा और तू बोलेगा ये चीज़ ख़राब हो गई, इसका ख्याल क्या है, तो मुझे शर्म आएगी और मुझे कोई पूछेगा तो मेरी क्या इज्जत रह जाएगी कि इतने साल तुझे क्या बोलेंगे, ये ये सीख के आए तो इतने साल।
सॉरी।
अब आप उसको बुला के सुनिए, अभी सुनिए उसका ख़राब क्या बोलता है। तो बेचारे ने मेहनत की, ख्याल, ख्वाब, ख़राब, ऐसा बढ़िया।
खराब खराब कैसे बोलना है, कैसे बोलना है, एक बार एक, एक बार सिखा दो।
हाँ तो अब नहीं नहीं ख़राब मतलब नहीं नहीं वो ख़राब, हाँ बिल्कुल सही बोल रहे हो, बिल्कुल सही है।
खराब खराब मतलब ऊपर खुजली करनी है, क्या करना है, मतलब फिजिकली क्या करना है?
हाँ ख हाँ ये बिल्कुल सही है, ऐसा सिखा सकते हो तुम, सबको सिखाना है यहाँ पे, बिल्कुल सही है।
खराब, ख्याल, खराब।
मुझे तो बहुत डराया जा रहा था कि samdish तो ये करेगा, samdish तो फंसाएगा, और ये सब डरा रहे थे मुझे।
कौन डरा रहा था आपको? कौन है?
मेरे अब उनके नाम थोड़ी बताऊंगा, तुम कल को उन्हें फंसा दोगे। <laughs>
<laughs> नहीं, samdish है, ध नहीं है, samdish.
samdish. चलो कुछ तो गलत बोला मैंने उसके, है ना।
यार क्या आदमी है यार,
और अच्छा अपने नाम का मतलब भी बताओ।
हर दिशा में समान।
ओ नाइस।
मेरा पता है इसमें एक चिट था, संजीव कुमार, पंकज कपूर, दीपक डोबरियाल। तो संजीव कुमार के बारे में मैं चाहता हूं कि हमारी ऑडियंस थोड़ा और जाने, और चूंकि Gulzar Sahab ने उनके साथ इतना काम किया है,
यार संजीव कुमार तो बहुत ही कमाल थे वो, वैसे तो पानी की तरह की नो कि जिसमें भी मिल जाए उसी कलर में हो जाते थे। एक टाइम
पर वै-, वैसा एक्टर देखा आपने इस जनरेशन में?
अभी हैं बिल्कुल, इरफान वैसे थे, नसीर साहब वैसे हैं, नसीर भाई, पंकज जी, पंकज जी तो कुछ और ही इंसान बन जाते हैं।
हाँ करेक्ट करेक्ट। हम्म
पर आ,
पंकज जी तो मटरू में क्या कर रहे हैं?
जी।
<laughs> यार वो तो ओपनिंग में ही जब वो बोलते हैं कि मोर्चा निकालो, मैं इधर पीछे से आऊंगा, and then when is like what is it, जब वो अंग्रेजी में ही कन्वर्ट हो जाते हैं, वो, वो एक ही, एक ही फिल्म में दो अलग इंसान है, एक ही कैरेक्टर में।
या या <laughs> या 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 संजीव कुमार बहुत ही, फिर भी एक एक स्पेशल क्वालिटी थी उनके अंदर। एक मेरे पास एक सोविनियर की तरह एक चीज़ है कि आई थिंक आंधी में या किसी में संजीव कुमार साहब को कोई फिल्म फेयर अवार्ड मिला होगा, तो उसमें उन्होंने Gulzar Sahab को एक डनहिल का लाइटर प्रेजेंट किया था, जो Gulzar Sahab ने कोई 40-45 साल बाद मुझे haider बनाने पे दिया।
जी अच्छा,
तो मेरे पास वो सोविनियर की तरह रखा हुआ है, तुमने पहले बोला था तो मैं तुम्हारे लिए लेके आता दिखाने के लिए।
अरे बेहतरीन।
तो मेरा उनसे वो एटलीस्ट एक लाइटर से तो हम लोग जुड़े हुए हैं, कभी मिले नहीं, बट एक लाइटर से मैं और संजीव कुमार साहब जुड़े हुए हैं।
Khufiya पे आ जाते हैं।
हम्म, ये तो Khufiya नहीं है, Khufiya है वो, Khufiya छोटा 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 ऊ है, पुलिस वाला।
क्या क्या है Khufiya? अच्छा छोटा हुआ होता है Khufiya.
हाँ
क्या फर्क होता है Khufiya और Khufiya में? क्या Khufiya कुछ होता ही नहीं क्या?
तुम बोले, तुम बोले Khufiya बोल रहे हो, तुम बड़े ऊ की मात्रा लगा रहे हो।
हाँ, तो क्या उस शब्द का कुछ मतलब है या?
और नहीं नहीं कुछ नहीं होता, गलत हो जाता है।
अच्छा, Khufiya होता ही नहीं कुछ।
मतलब Khufiya कुछ नहीं होता, Khufiya होता है।
ओ, मैं बचपन से गलत प्रोनाउंस कर रहा हूँ। <laughs> थैंक यू। तो Khufiya जो है, <laughs> एक तो साला नुक्ता प्रोनाउंस करो, ऊपर से ऊ की मात्रा याद करो। <laughs> ओ मैन, तो Khufiya जो है उसमें तब्बू जी के साथ आप दोबारा काम कर रहे हैं।
हाँ।
सबसे इरिटेटिंग हैबिट क्या है तब्बू की?
तब्बू की इरिटेटिंग हैबिट ये है कि तब्बू जब अपना काम देखती है फिल्म बनने के बाद तो she hates herself.
हम्म, In all of the works या कुछ एक्सेप्शन?
मेरे साथ जो किया उसमें तो वो देख, Maqbool तो देखने नहीं आई थी, haider देखने के बाद तब्बू ने तो आंख बंद करती थी देखते हुए, हाय अल्लाह बर्बाद कर दिया, क्या किया।
क्या बात कर रहे हो?
<laughs> सो तो she is very critical of herself.
मुझे लगता है मैं एस्पियोनाज में बहुत इंटरेस्टेड हूँ, क्योंकि जो आपने haider का भी ओरिजिनल लिखा था, आर एन ए डब्ल्यू एजेंट और उसका बेटा, तो what are the espionage films और texts that you have been inspired by?
बहुत सारी, जैसे एक हिचकॉक की फिल्म थी नोटोरियस, बहुत खूबसूरत फिल्म थी।
हम्म, हम्म, हम्म।
फिर उनकी man who knew too much, जिसमें वो के सरा सरा एम्बेसी के अंदर जाके गाती है, उसका बच्चा ऊपर एम्बेसी के अंदर बंद है, बहुत खूबसूरत था वो भी। फिर जॉन लकार करके एक राइटर हैं, उनका पेन नेम है, है तो ब्रिटिश, उन्होंने सी, सी उसमें एम आई सिक्स में काम करते थे और उन्होंने बहुत लिखा है उस पर, टिंकर टेलर सोल्जर उन्हीं के लिख, उन्हीं के लिखा हुआ है।
हाँ, टिंकर टेलर सोच रहा था मैं, उन्हीं का होगा। हाँ या।
तो उनकी किताबें न बहुत बहुत बढ़िया थी।
टिंकर टेलर भी, भी, फिल्म भी बहुत बेहतरीन है।
फिर उन्होंने नाइट मैनेजर शो जिस पे इंडियन बना है, उसका ओरिजिनल भी जो है वो भी उन्हीं की बुक पे है।
अच्छा, हाँ हाँ, अच्छा।
हाँ तो वो है। और इंडिया में तो कोई बनी नहीं ऐसी एस्पियोनाज जिसको कि
इंडिया में एस्पियोनाज मतलब राजी एक बहुत बेहतरीन पिक्चर है।
हाँ हाँ या पर वो एस्पियोनाज हाँ है एक लेवल का, हाँ टच करती है, बिल्कुल करती है
राजी तो मतलब उसको टच करती है वो। हाँ मतलब ऐसे तो मैं hero love story of a spy भी बोल सकता हूँ <laughs> जो कि मुझे बहुत पसंद है, सनी देओल की बेहतरीन कामों में से है।
<laughs> या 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 एकदम हीरो लव स्टोरी।
<laughs> मजा आ जाता है देख के।
<laughs> या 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 <laughs>
<laughs> झूठ बोले जो उसे काट खाए मितवा। फेवरेट ट्रैवल डेस्टिनेशन?
लैंडोर
बेहतरीन जगह है।
या
रस्किन के साथ भी आपका कैसा रिश्ता, वो भी एक पूछने वाली बात है।
हाँ तो वो अगली बार तो लैंडोर दोनों वहाँ पे करते हैं।
हाँ, I, I've seen the photo of your place in someone else's profile. <laughs> Cigarette कौन सी पीते थे जब पीते थे, या अभी भी पीते हो?
<laughs> नहीं मैं पीता था, मतलब गोल्ड फ्लेक से इंडिया किंग्स पे, फिर क्यों तुम उनकी एडवर्टाइजिंग करा रहे हो?
ओके,
तंबाकू लिखना पड़ेगा सेहत के लिए हानिकारक।
हमें नहीं, अभी अभी नहीं लिखना पड़ता।
हाँ अब वेट करो।
जी, हम पे भी आएंगे, कुछ तो आएगा।
या Thank you.
Thank you so much Vishal ji. इस कैमरा में देख के आपको बोलना है, माइक में उतरवा दूंगा, कोई टेंशन नहीं।
हाँ हाँ हाँ
अब आपको अपना ही बोलना है। एक तो एक्सपीरियंस आपने बता दिया, अच्छा रहा, और करेंगे तो खुफिया स्ट्रीमिंग नाउ, जो भी बोलना होता है जी
हम्म। हाँ मैं बोल देता हूँ, Khufiya streaming now Netflix, please watch it and like it, try to like it.
बोलो। धुड़ुम नहीं, <laughs> एक बार ऐसे धुड़ुम,
टुडुम। <laughs> नहीं अब ऐसे तो तुम डायरेक्ट करा रहे हो, ऐसे तो टुडुम।
अरे एक बार कर दो यार, हमारा शो है, ऐसे करो तुड़ुम करो ना विशाल।
हाँ, अरे ऐसे क्यों? टुडुम खुश।
और एक बार बोल दो unfiltered by samdish को सब्सक्राइब कर लें।
Unfiltered by samdish को, समदिश, सब दिशाओं में जो समान है आप उनको सब्सक्राइब करें, वो सब दिशाओं में समान रहेंगे, ये उनका वादा है।
Thank you, thank you so much.
ji thank you.
मैं तो कॉस्को बॉल भी लाया था कि हम दोनों खेलेंगे कैच हम कैच। <laughs> आपका जरा एक्शन दिखाना कैसा था?
अरे रे गई, देखो छूट गया कैमरा।
अरे
हाँ तो ये था, ये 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 यही होता है।
अच्छा, हाँ लेग स्पिनर का तो यही है।
और गुगली के लिए क्या करना होता है आपको, आपको शोल्डर ज़्यादा नीचे ले जाना होता है, तो बॉल ऐसे उल्टा जाके
हम्म, अच्छा, और जो, जो फास्टर वन था वो
उसके लिए तो आपको ग्रिप चेंज करके ऐसे पेस बॉलर की तरह सीधा करना, ऐसे कैमरे पे मार के बताऊँ।
सीम अप। अच्छा। <laughs> मारो ना मारो।
चलो हो गया।